हेलो फ्रेंड्स, वायरल विवेक में आप सभी का स्वागत है। मैं विवेक कुमार आज आपको H D F C credit card का bill, in fact sorry H D F C में बोल रहा हूँ, अगर आप किसी भी बैंक का क्रेडिट कार्ड आपके पास अवेलेबल है एंड उसका बिल पेमेंट करने में आपको प्रॉब्लम होती है तो आज मैं आपको छः से सात ऐसे ईजीएस्ट तरीके बताऊंगा जिससे आप क्रेडिट कार्ड का पेमेंट बहुत ही आसानी से कर सकते हैं और बहुत ही ईजी मेथड है। मैंने बहुत सारे वेबसाइट्स पे सर्च किया, बट मुझे वैसे तो मुझे आइडिया है, मेरे पास क्रेडिट कार्ड अवेलेबल है तो उसका बिल मैं पे करता हूँ और मैंने कई सारे ऑप्शंस ट्राई किए हुए हैं, बट मुझे एच डी एफ सी की वेबसाइट पे बहुत अच्छा ये ऑप्शंस मिला और इस पे मतलब सारे ऑप्शंस में किस तरह से पेमेंट करना है उसका प्रोसेस भी बताया गया है। तो मैं आपको पूरा प्रोसेस नहीं बताऊंगा, मैं आपको एक रफ आइडिया दे दूंगा कि हाँ इस तरह से आपको पेमेंट कर सकते हैं और ये बहुत ही कन्वीनियंट मेथड होता है। और इसमें मैं ये भी बताऊँगा कि कौन सा मेथड आपके लिए सबसे ईजीएस्ट होगा और आपके लिए बेस्ट होगा, क्योंकि बहुत सारे ऐसे मेथड है जिससे थ्रू अगर आप बिल का पेमेंट करते हैं, क्रेडिट कार्ड के बिल का पेमेंट करते हैं, तो उसमें तीन से चार दिन लग जाएगा पेमेंट अपडेट होने में। और कुछ मेथड ऐसे हैं जिसमें कि इंस्टेंटली पेमेंट अपडेट हो जाता है, यानी कि अभी आप पेमेंट करेंगे और अभी आपके कार्ड में शो कर जाएगा कि आपका इतना पेमेंट रिसीव हुआ है एंड आपकी लिमिट इतनी हो चुकी है, या फिर रिस्टोर हो जाएगा आपका लिमिट, ठीक है। तो वो चीज़ होगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और वीडियो को देखने से पहले चैनल को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। एंड वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है एंड में तो आप इसे शेयर भी ज़रूर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ, ताकि उनको भी हेल्प मिल सके। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला मोबाइल बैंकिंग ऐप। अब मोबाइल बैंकिंग ऐप से मतलब है, मान के चलिए ये सिर्फ एच डी एफ सी की बात नहीं है, सपोज मान के चलिए आपके पास एस बी आई का कार्ड है, आई सी आई सी का कार्ड है, या फिर कोई गवर्नमेंट बैंक I D B I का कार्ड है, ठीक है, या किसी भी बैंक का कार्ड है, ठीक है, तो हर एक बैंक का मोबाइल बैंकिंग ऐप का फैसिलिटी अवेलेबल होता है। आपको सिंपली उस मोबाइल बैंकिंग ऐप में जाना है, क्रेडिट कार्ड के सेक्शन पे जाना है एंड वहाँ से ओवर ड्यू आपको दिख जाएगा अगर आपका कार्ड लिंक है तो। बहुत सपोज that कि आपके पास आई सी आई सी आई बैंक का क्रेडिट कार्ड है, ठीक है, तो बहुत सारे bank by default credit card जो होता है, जो इशू करते हैं, तो वो आपके मोबाइल बैंकिंग में लिंक कर देते हैं। बट बहुत सारे बैंक में, जैसे एच डी एफ सी के केस में कई बार मैंने देखा है या एक्सिस बैंक के केस में मैंने देखा है, आपका जो क्रेडिट कार्ड रहता है वो लिंक्ड वहाँ पे नहीं दिखता है। तो उस सिचुएशन में आपको सिंपली क्या करना है कि क्रेडिट कार्ड के सेक्शन में जाके वहाँ पे ऐड लिंक, ऐड या फिर लिंक क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन आता है। अगर ये ऑप्शन आ रहा है तो आपको वहाँ पे क्लिक करके अपना कार्ड नंबर, सी वी वी और ओ टी पी वगैरह डाल के आपको लिंक कर देना है, तो आपके कार्ड का डिटेल वहाँ पे शो करने लग जाएगा। एंड उसके बाद जो भी ओवर ड्यू अमाउंट आपका वहाँ पे दिखेगा वो आपको पे कर देना है सिंपली। और ये इंस्टेंट रिफ्लेक्ट हो जाता है, यानी कि अगर आप मोबाइल बैंकिंग ऐप के थ्रू करते हैं तो ये इंस्टेंटली आपका रिफ्लेक्ट हो जाएगा पेमेंट वहाँ पे, और विद इन अ सेकेंड्स आपका जो कार्ड का लिमिट है वो रिस्टोर हो जाता है। लेट सपोज रिस्टोर का मतलब क्या है मैं बताता हूँ एक बार। सपोज मान के चलिए आपके कार्ड की लिमिट एक लाख रुपए है, ठीक है, आपने उसमें साठ हज़ार रुपये का खर्च किया हुआ है। अब मोबाइल बैंकिंग के थ्रू आप गए वहाँ पे, अपना कार्ड लिंक था तो आपने डायरेक्ट पेमेंट कर दिया, नहीं लिंक था तो आप वहाँ पे लिंक कर लेते हैं। लिंक करने के बाद आप वहाँ पे पेमेंट करते हैं। तो बहुत सारे मेथड ऐसे होते हैं, जब आप वो सिक्सटी थाउजेंड का पेमेंट करेंगे तो उसको रिफ्लेक्ट होने में तीन से चार दिन लग जाएगा, यानी आपका लिमिट उस तीन चार दिन के गैप में फोर्टी थाउजेंड ही दिखेगा, वन लाख नहीं दिखेगा। बट अगर आप वहीं पे इस पेमेंट को मोबाइल बैंकिंग के थ्रू करते हैं, मोबाइल बैंकिंग ऐप के थ्रू करते हैं, जिस बैंक का क्रेडिट कार्ड है उसी बैंक के मोबाइल बैंकिंग ऐप के थ्रू, तो आपका जो लिमिट है वो इंस्टेंटली रिस्टोर हो जाएगा। यानी जैसे ही आप सिक्सटी थाउजेंड का पेमेंट करेंगे तो आपका लिमिट वहाँ पे जो अवेलेबल लिमिट दिखना स्टार्ट हो जाएगा वो वन लाख रुपीज़ दिखना स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, तो इससे आपको ये फ़ायदा मिलता है। दूसरा ऑप्शन है नेट बैंकिंग। नेट बैंकिंग में भी आप इंस्टेंटली आपका पेमेंट रिफ्लेक्ट हो जाता है, बट नेट बैंकिंग में प्रॉब्लम क्या है कि कई बार अगर आप दूसरे बैंक, सपोज मान के चलिए आपके पास एच डी एफ सी का क्रेडिट कार्ड है, आपने एच डी एफ सी का क्रेडिट कार्ड का पेमेंट करना है, बट आप किसी और कार्ड यानी सपोज एस बी आई के कार्ड से पेमेंट कर रहे हैं तो वो पेमेंट रिफ्लेक्ट होने में टाइम लगेगा। बट वहीं पे मान के चलिए H D F C bank का आपके पास क्रेडिट कार्ड है, H D F C bank का आपने नेट बैंकिंग लॉगिन किया, वहाँ पे आपको सेम जिस तरह से मोबाइल बैंकिंग मैंने बताया उस तरह से यहाँ पे भी आपको अगर कार्ड लिंक है तो आपको दिख जाएगा ओवर ड्यू अमाउंट वगैरह सारा कुछ। अगर लिंक नहीं है तो आपको फिर एक सिंपल सा प्रोसेस है दो मिनट का, उसके थ्रू आपको लिंक कर लेना है। वहाँ पे ऑटोमेटिक दिखता है ऐड और लिंक क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन, तो वहाँ पे जाके आपको card number, O T P, C V V और कार्ड का एक्सपायरी डेट, ये सारी चीज़ें आपको डालनी होती है। तो उसके बाद आपका लिंक हो जाएगा एंड फिर आप वहाँ से भी पेमेंट कर सकते हैं। तो ये दो ऑप्शन बहुत ही कन्वीनियंट है। पहला तो mobile banking app respective bank का, दूसरा नेट बैंकिंग। ये दो मेथड से अगर आप पेमेंट करते हैं तो बहुत ज़्यादा ईजी हो जाएगा और इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और वैसे आप दूसरे बैंक के, यहाँ पे देखिए ऑप्शन भी बताया गया है किस तरह से आपको लिंक करना है। ठीक है, register new card, link on the left, enter your credit card number, expiry date, credit card ATM pin and click on submit. ये सिंपल सा प्रोसेस होता है एच डी एफ सी में और लगभग सारे बैंक में यही प्रोसेस होता है, कोई अलग से डिफरेंट प्रोसेस नहीं होता है। अब बात करते हैं एटीएम फंड ट्रांसफ़र। ये थोड़ा सा ट्रिकी मेथड है और ये मैं रेकमेंड आपको नहीं करूँगा। हाँ, अगर आप विलेज एरिया से बिलोंग करते हैं, आपके पास नेट बैंकिंग की फैसिलिटी नहीं है, आप मोबाइल बैंकिंग चलाना नहीं जानते हैं, तो उस सिचुएशन में आप एटीएम फंड ट्रांसफ़र का ऑप्शन यूज़ कर सकते हैं। बट इसे मैं रेकमेंड नहीं करूँगा क्योंकि इसमें कई बार कुछ ग्लिच हो जाने की वजह से आपका पेमेंट रिफ्लेक्ट होने में 10 से 15 दिन का टाइम भी लग सकता है। तो इस वजह से इस ऑप्शन को अगर ना ही यूज़ करें तो बेस्ट है। सबसे कन्वीनियंट है मोबाइल बैंकिंग, नेट बैंकिंग, ये दो ऑप्शन आप यूज़ कीजिए, बहुत ईजी है। बट फिर भी मैं एटीएम फंड ट्रांसफ़र का ऑप्शन बताता हूँ। इसमें करना क्या होता है कि आपको अपना डेबिट कार्ड एंटर करना होता है, insert your debit card from which you wish to pay credit card bill. यानी लेट सपोज आपके पास H D F C S B I bank का क्रेडिट कार्ड है, ठीक है, या फिर मान के चलते हैं H D F C bank का क्रेडिट कार्ड है आपके पास, लेकिन आपके नियरेस्ट में एस बी आई का ए टी एम वगैरह है, तो आपके पास S B I State Bank of India का डेबिट कार्ड है, यानी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में आपका एक सेविंग अकाउंट है, उसका सिंपल सा डेबिट कार्ड आपके पास अवेलेबल है और आप चाहते हैं कि इस एसबीआई के डेबिट कार्ड से क्रेडिट कार्ड का बिल पे करना चाहते हैं, तो उस सिचुएशन में आपको क्या करना है, एसबीआई के एटीएम जाना है। एसबीआई के एटीएम जाके एसबीआई का डेबिट कार्ड आपको मशीन में एंटर करना है। मशीन में एंटर करने के बाद वहाँ पे मेन मेनू का ऑप्शन आएगा, उसमें राइट साइड में एटीएम के राइट साइड में मेन मेनू का ऑप्शन आता है। वहाँ पे आपको सिंपली जो कैश विड्रॉल वगैरह सबका ऑप्शन आता है, cash withdrawal, balance inquiry, mini statement, उन सब पे आपको क्लिक नहीं करना है। आपको सिंपली देखिएगा लास्ट में मोर ऑप्शन का आता है, मोर ऑप्शन, मोर ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप मोर ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो इस बार जो स्क्रीन आपका ओपन होगा उस पर आपको मेक क्रेडिट कार्ड पेमेंट का ऑप्शन आएगा। सिंपली आपको मेक क्रेडिट कार्ड के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको अकाउंट टाइप सेलेक्ट करना है, सेविंग अकाउंट या करेंट अकाउंट, जैसे कि कैश विड्रॉल करते टाइम आपको दिखता है, तो आपको सिंपली सेविंग अकाउंट पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद आपका जो भी बिल अमाउंट है, यानी H D F C credit card का जो भी बिल है, लेट सपोज सिक्सटी थाउजेंड का बिल है, तो वो बिल अमाउंट आपको एंटर करना है। एंटर करने के बाद आपको कंफर्म करना है सिंपली। उसके बाद आपसे क्रेडिट कार्ड का सिक्सटीन डिजिट, यानी कि वहाँ पे जो सिक्सटीन डिजिट मांगा जाएगा आपसे, वो क्रेडिट कार्ड का आपको सिक्सटीन डिजिट नंबर एंटर करना है, ना कि डेबिट कार्ड का। तो आप एच डी एफ सी बैंक का जो क्रेडिट कार्ड आपके पास है जिसका आपको बिल पे करना है, उसका सोलह अंक, यानी जो कार्ड पे जो सोलह डिजिट है वो आपको एंटर करना है। उसके बाद आपको अपने एस बी आई बैंक का डेबिट कार्ड का पिन मांगेगा, वो आपको एंटर करना है, आपका पेमेंट हो जाएगा, लेकिन इसमें टाइम लगता है, ठीक है, ये मैं पहले बता दूं, इसमें टाइम लगता है। तीसरा मेथड है कैश। कैश के थ्रू भी आप अपने क्रेडिट कार्ड का बिल पे कर सकते हैं, बट ये थोड़ा ट्रिकी है, इसमें आपका डिडक्शन होता है चार्जेस, इसमें आपका 400 से 500 रुपये एडिशनल कट जाएगा, इसलिए मैं कैश भी रिकमेंड आपको नहीं करूंगा। और कैश कितनी भी मजबूरी आपको क्यों ना हो, कैश मैं आपको बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूंगा कि किसी भी बैंक के ब्रांच में जाके आप काउंटर स्लिप भर के और पेमेंट अगर करते हैं तो 400 से 500 रुपये कट जाएगा। इनफैक्ट कई केसेस में कई ब्रांचेस ऐसे भी होते हैं जो हायर चार्जेस भी लगाते हैं कैश डिपॉजिट पे, तो इसलिए कैश डिपॉजिट आप इग्नोर कीजिए। चेक आप डाल सकते हैं, चेक में कोई प्रॉब्लम नहीं है, चेक आप किसी भी बैंक का डाल सकते हैं, बट ये अगेन एक लेंदी प्रोसेस होता है। अगर आप रिमोट एरिया से बिलोंग करते हैं तब तो फिर ये आपका महीने दिन भी लगा सकता है, क्योंकि रिमोट एरियाज़ में तो स्टेट बैंक जैसे जो ब्रांचेस होते हैं वो महीने महीने दिन लगाते हैं चेक क्लियर होने में, तो समझ सकते हैं इसमें आपका कितना टाइम लग जाएगा, तो वो एक प्रॉब्लम है। और सबसे बेस्ट ऑप्शन जो है ऑटो पे का, इसमें ऑटो पे रजिस्ट्रेशन होता है, ठीक है। ऑटो पे रजिस्ट्रेशन करके आप वहाँ पे एक लिमिट सेट कर सकते हैं कि हाँ मेरा हर मंथ इस डेट में इतना पेमेंट कट जाए, ठीक है। अब लेट सपोज आपका साठ हज़ार का बिल है, आपने सेट करके रखा हुआ चालीस हज़ार, तो कटेगा वहाँ पे चालीस हज़ार रुपये, बीस हज़ार रुपये फिर आपको मैनुअली पेमेंट करना होगा। तो ये इसमें है, क्योंकि कई बार क्या होता है कार्ड के एक्सपेंसेस जो होते हैं कम होते हैं, कभी ज़्यादा होते हैं, तो वो इस तरह से ऑटो पे में थोड़ा प्रॉब्लम होता है, बट ये आपका एक बहुत ही अच्छा कन्वीनियंट मेथड भी है। उसके बाद non H D F C bank account से है, ये अदर अदर बैंक के लिए, इसको आप इग्नोर कर दीजिए। तो आई होप आपको समझ में आया होगा। ये सिंपल से स्टेप्स हैं जिसके थ्रू आप अपने क्रेडिट कार्ड का बिल बहुत ही आसानी से पे कर सकते हैं। इसके अलावा एक दो ऑप्शन और मैं बताता हूँ, फ़ोन पे, पेटीएम, ठीक है, गूगल पे, इन तीनों ऑप्शन से भी आप अपने क्रेडिट कार्ड का बिल पे कर सकते हैं। बहुत ही ईजी मेथड है। और इन पेटीएम वगैरह पे तो ऑप्शन आता है क्रेडिट कार्ड बिल पेमेंट, और वहाँ पे आपको कुछ कैशबैक भी मिल जाता है। इसके अलावा अभी लेटेस्ट एक क्रेड लॉन्च हुआ है, क्रेड के थ्रू अगर आप पेमेंट करते हैं तो वहाँ पे बहुत अच्छे ऑफर्स भी चल रहे हैं, जिसके थ्रू आप वहाँ पे अर्निंग भी कर सकते हैं। तो चलिए आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। I hope video आपको अच्छा लगा होगा।